दोस्तो आप सभी के लिए बहुत ही important वीडियो होने वाला है उमर खान का असली गेम यहाँ पे चालू हो चुका है गेम खेलना है स्टार्ट कर चुके हैं उमर खान तो यहाँ पे बीलब को लेकर USDB को लेकर BFIC को लेकर BVTC को लेकर बहुत ही important आप सभी को message देने वाला हूँ बहुत ही बड़ा upgrade आया हुआ है system की तरफ से आप सभी को जो भी में आप अपडेट आया है और आपको करना क्या है क्या नहीं करना है सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा last तक जरूर देखना तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे देखें बीलब देखी यहाँ पे बीलब की बात करें तो अभी आज की date में बीलब की price आज की बात करें वो आपका फीच 10% अब हो जाएगा कल से तो भाईया यहाँ पे तड़ा तोड़ लोग यहाँ पे bidrol कर रहे हैं भाईया यहाँ पे देखा जाया है तो bidrol करने के लिए 10% फीच कौन देगा इसलिए यहाँ पे double फीच को बचाने के चक्कर है भाईया यहाँ पे लोग बहुत ही जादा तेजी से USDB ले रहे हैं USDB का price काफी हद तक बढ़ गया है जहाँ पे USDB 40 रुपय में मिल जा रहा था 35 रुपय मिल जा रहा था अभी वो USDB अभी आज के समय में आज के डेट में अभी का बात करें तो USDB जो है अभी 555 के rate से आप सभी को मिल रहा है तो भाईया आप समझ सकते हैं कि कितना जादा महें आई बढ़ गई यह अभी जो कि कल के डेट में अभी फीस अभी बढ़ेगा मतलब कल update होगा ठीक कल live होगा अपका जो फीस है 10% वो कल live होगा लेकिन उससे पहले लोग क्यों ले रहे हैं कि USDB क्योंकि भाईया 10% फीस लगेगा इसके कारण लोग बिड्रोल कर रहे हैं अपना USDB लेकर BLB बिड्रोल कर रहे हैं ठीक है अब यहाँ पे भाईया BLB का भी डिमांड बढ़ गया क्योंकि आब आपको पता है इस्टेकिंग आप नहीं कर सकते हैं बहुत साथ लोग मुझे करें भाईया इस्टेकिंग हो रही है तो हो सकता है कि आज रात को 12 बज़े तक इस्टेकिंग आपकी लग जाए मैंने चेक नहीं कि आप चेक कर लेना USDB यहाँ पे जो सोरी यहाँ पे जो BLB की स्टेकिंग है यहाँ पे आप सभी का अब नहीं लगेगा इसलिए यहाँ पे BLB का डिमांड काफी हद तक बढ़ चुका है और हाँ यहाँ पे 20 तारिक को BLB की बर्निंग भी होगी तो आप सोचिए उस हिसाब से BLB किस लेबल तक जाएगा आपको अंदाजा भी नहीं है जो लोग सेल कर रहे हैं वो लोग पस्ता सकते हैं वही यहाँ क्योंकि प्राइस काफी हाई लेबल तक परफॉर्मेंस कर सकती है और इसकी लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो ≦्र यह हम कनफर्म नहीं कह सकते हैं MLM Plan है, हम कहते हैं कि उमर खान, कभी भी अपने Plans को बदल सकता है उमर खान के हाथ में हैं वहाँ आई सारा कंट्रॉल उमर खान के हाथ में क्योंकि यह Centralized Plan है MLM Plan है MLM plan का कोई guarantee नहीं हो सकता दोगों वैसे तो guarantee crypto currency का भी नहीं है लेकिन crypto currency एक decentralized है और कोई भी crypto currency अगर किसी blockchain पर काम कर रही है तो भाई या सिदी से बात है कि भाई वो system से प्रेंचल रही है और इनका कोई मालिक नहीं तो अच्छी बात है अगर कोई मालिक है तो भाई वाई वापे खतरा है तो उमर खान बैसिकली यहाँ पे BLB का मालिक है आप सबको पता है तो उमर खान इसमें changes कर सकता है बदलाव कर सकता है तो यहाँ पी मैं आप लोग को हर बार बोलता था कि भईया उमर खान बहुत ही अजीब इंसान है जो कहता है वो कहता नहीं है और हाँ एक बात और कि आप सबको पता है कि BLB का जो अभी USDB फिस लग रहा है BLB को बिड्रोल करने के लिए वही फिस BLB में उमर खान बोला था तो भाईया कहने में और करने में बहुत बड़ा फर्क है लेकिन एक बात हम मानेंगे कि उमर खान इतने बड़े लेबल पर काम कर रहा है एक बोलेंगे हाँ एक राजनीतिक इनसान है और अगर उमर खान चलाग नहीं होता तो आज BFIC का प्राइस 18 डलर नहीं होता तो भाई इसके पीछे बहुत बड़ा हाथ भी है बहुत बड़ा काम भी है ठीक है इनकी टीम है तो भाईया जायर चीबात है कि यहाँ पर एक बात तो है कि BFIC की जो सफलाई हो कम है इसलिए यहाँ पर प्राइस जादा है लेकिन BFIC की सफलाई 100 बिलियन है बर्निंग के बात BLV लेने की सोचेंगे दो रुपे से कम तो आपको मार्केट में नहीं मिलेगा बहुत मिलेगा कम बहुत मिलेगा मैं कम तो आपको डेल रुपे से कम तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा एक रुपे पचास पैसे लास्ट मैं बोल रहा हूं मैक्सिमा मैक्सिमा मिनिमा मिनि क्योंकि भाईया यहां पर लोग अब चाहेंगे कि भाईया आमको 2 डॉलर प्राइज मिले, तो क्यों लोग सेल करेंगे, तो 50 exchange पर उमर खान लिस्ट करने की बात किये हैं, और 50 exchange की अगर मैं बात करूँ, तो देखो यहां पर 50 exchange पर लिस्ट नहीं होता है, और हाँ कुछ condition नहीं बहुत condition उमर खान जरूर लगाएंगे इसलिए बार-बार कह रहा हूँ कि अपना BLV wallet में मत रखना application में metamask account बना करके metamask में जरूर रख लेना क्योंकि वहाँ पर किसी का बाप नहीं रोख सकता आपको withdrawal करने के लिए metamask पुरी तरह से decentralized wallet है ठीक है आप सबको पता है न तो custodial wallet और non custodial wallet बहुत बड़ा फरक है तो ये बात हमसा ध्यान रखिएगा और आपको अगर BLV का पुरा लाब चाहिए तो आप metamask में रखना और BLV खरीदना है तो आप description दिये गए मेरे group को join कर सकते हैं और मेरे number पर directly message कर सकते हैं वर्टाप कर सकते हैं मेरे नाम से बहुत सारे फरजी लोग भी आ गए हैं तो उनसे बच कर रहे हैं मेरा official number last name 43 है यह में सायाद रखना ठीक है 85-43 ठीक है तो यहाँ पर guys आप लोग फटा-फट comment कर सकते हैं आट कर सकते हैं और कोई दिक्कत परसानी हो तो आप लोग अपने इसाब से देख सकते हैं आपका क्या आए देखिए और subscribe करेज़ेगा वीडियो को लाइक करिए share करिए मिलते हैं नक्स्ट वीडियो में थांक्स परवाज़